GMW Motors ने अपने हेवल ब्रेंड के तहट आने वाली कई SUV के Concept Model को फरवरी में आयो चित हुए Auto Expo 2020 के दोरान शोकिश किया था अब कमपनी ने बीजिंग Auto Show में Concept Edge के Production Version से परदा उठा दिया है इसे हेवल First Love नाम से पेश किया गया है बता दे कि दूसरे मार्केट के लिए ये Next Generation की S2 Concept SUV है इस कार का Production Version Concept Model से काफी तक मिलता जूलता है बता दे कि इसके Concept Model को Production Version की तरह ही पेल इलेक्ट्रिक ब्लू कलर में शोकेश किया गया है Concept Edge में सबसे ज़्यादा पसंदाने वाली चीज इसका Lighting Layout था इसमें साथ Seven Shape के Teardrop LED Day Templating Lights दी गई थी वही Production Version में Lights को Front Corner के बज़ाए थोड़ा अंदर की तरफ दिया गया है इसके Grill की Design Chrome Lining के साथ पहले से ज़्यादा बड़ी नजर आती है हाला कि ये Concept Model के मुकाबले थोड़ी कम स्पोटी दिखाई पड़ती है Rear Profile की बात करे तो इसके Design में Concept Model के मुकाबले कोई भी अंतर नजर नहीं आता है हाला कि इसमें लगे Wheels Concept Model की तुनला में काफी छोटे है लेकिन अब इसके Design स्पोटी हो गई है कम्पनी ने फिलाल इसके Features List का खुलासा तो अभी नहीं किया है मगर कैबन की जलक देखकर ये साफ तोर पर कहा जा सकता है कि इसमें Dashboard के उपर की तरफ बड़ा टस्क्रीन इंफोटेमेंट सिस्टम प्रीमियम डूल टोन अप्पोल्टिंग और पेनरोमिक संरूफ जैसे Features दिये जाएंगे आपको बता दे कि इसके Concept Version को Plug-in Hybrid Model के तौर पर सोकेश किया गया था अनुमाने की Next Generation की S2 में भी Petrol Hybrid Power Train दी जा सकती है वरतमान में इसके मौझूदा मौडल में आपको 1.5 लिटर तर्बो इंजन, 6-speed manual और AMT यानि की Automatic Transmission Option के साथ देखने को मिलेगी भारत आने वाली इस SUV में डीजल Power Train Option भी दी जा सकती है महराश्टर सरकार द्वारा लगाये जाने के तहट इसका Plant जल्दी लगने वाला है जिसके तहट इस गाड़ी का Production जल्दी शुड़ो हो जाएगा और भारत में इस गाड़ी का Production होने के अनुसार है तो इसकी वरे से इस गाड़ी की कीमत भी 10 लाख रूपे के अंदर ही रहने वाली है New Generation S2 SUV का मुकाबला Hyundai Creta, Kia Celtos, Nissan Kicks जैसी शांदर SUV से रहने वाला है इसके अलावा इसका Comparison Upcoming Volkswagen Taycan और Skoda Vision Inn Based SUV से भी होगा तो दोस्तो अपनी रहा हमें Comment Box में लिखे जरूर बताएगा आपको ये आने वाली नई SUV कैसे लगी क्या आप इसको खरीदने में इंटरस्टेड है अपनी रहा हमें Comment में और अपनी जगे का नाम हमें Comment में लिखे जरूर बताए अगर आप इस गाड़ी को खरीदने में इंटरस्टेड है अगर आपको ये गाड़ी पसंद आए तो बिना लाइक करें मत जायागा दोस्तो आज के वीडियो का टार्गेट रखते हम 700 लाइक का अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो जल्दी से 700 लाइक के टार्गेट को पूरा कर दीजेगा आपका एक रेक्ट चैनल की बहुत मदद करता है ऐसी वाँ वीडियो देखने करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जितना हो सके शेयर करें मिलते गली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद